नमस्कार, मैं हूं अमित पालित। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में गोरखनाथ मंदिर पर आतंकी हमले के बाद एटीएस और एसटीएफ की टीमें एक्शन में आ गई हैं और आपको बताएं कि पुलिस की जांच का पूरा अपडेट क्या है। लेकिन पहले उत्तर प्रदेश के शामली से एक बड़ी खबर आ रही है। शामली में पुलिस ने एक शख्स के पास से AK-47 राइफल मिला है उनको और साथ ही उसे गिरफ्तार किया गया है। और पुलिस ने शामली के ही रहने वाले अनिल उर्फ पिंटू को AK-47 के साथ गिरफ्तार किया। अनिल के पास 1300 राउंड कारतूस भी बरामद हुए हैं और शामली के कादरगढ़ में चेकिंग के दौरान जब पुलिस ने एक कार को रोककर जांच करनी शुरू की तो उसके अंदर AK-47 assault rifle और 1300 राउंड, एक दो नहीं 1300 राउंड कारतूस बरामद हुए हैं। चार मैगजीन में मिले जो आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं। एक मैगजीन ड्रम बरामद भी हुआ है। पुलिस ने अनिल उर्फ पिंटू को गिरफ्तार कर लिया, जबकि अनिल के दो साथी फरार हो गए। अब तक की जांच में यह पता चला है कि अनिल ने जीवा गैंग से 11 लाख रुपए में ये AK-47 rifle खरीदी है। तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, AK-47 rifle एक शख्स के पास से मिला है और शख्स का नाम पिंटू बताया जा रहा है, जिसको गिरफ्तार किया गया है। एक कार की चेकिंग हो रही थी, इस चेकिंग के दौरान पुलिस को ये AK-47 rifle मिला और साथ ही एक दो नहीं बल्कि देख सकते हैं आप 1300 राउंड गोलियां मिली है जो AK-47 की है। इसके साथ ही चार इसमें मैगजीन मिले हैं जो AK-47 rifle के हैं। तो अब बड़ी बात है कि आखिरकार कहां से AK-47 rifle इनके पास पहुंचा है।
हम लोगों ने एक व्यक्ति को आज गिरफ्तार किया है। उसके पास से एक AK-47 जो प्राइमा फेसी फॉरेन मेड है और उसके साथ लगभग 1300 राउंड जो कार्ट्रिजेज हैं, जो बुलेट्स हैं, वो बरामद हुई हैं। तीन इसमें मैगजीन्स एक्स्ट्रा हैं, एक ड्रम मैगजीन है, वो सारी चीज़ें रिकवर हुई हैं। इसमें एक व्यक्ति जिसका नाम अनिल उर्फ पिंटू है, जो मुजफ्फरनगर भौरा कला थाना क्षेत्र का रहने वाला है, उसे भी गिरफ्तार किया गया है। और पूछताछ में और जानकारी करने पर यह बात पता चली है कि ये और इसका एक साथी जो अनिल बालियान, जो वर्तमान में मेरठ जेल में एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के डीन पर गोली चलाने के मामले में बंद है, इन दोनों ने मिलकर ये हथियार संजीव जीवा, जो एक कुख्यात अपराधी है, उसके माध्यम से ये खरीदी थी।
इस पर बात करने के लिए हमारे साथ संवाददाता विशाल प्रताप सिंह जुड़ गए हैं। विशाल, आखिरकार क्या पुलिस को कोई टिप मिला था जिसके तहत चेकिंग की जा रही थी गाड़ियों की और यह बरामद हुआ है राइफल?
आ, बिल्कुल पुलिस के पास स्पेसिफिक टिप था जिसके आधार पर ये पूरी बड़ी गिरफ्तारी न सिर्फ हुई है बल्कि बरामद जो हुई है वो है AK-47 राइफल, जो कि विदेशी बताई जा रही है, यानी कि फॉरेन मेड बताई जा रही है। और उसमें अगर 1300 कार्ट्रिजेस बरामद हुए होते हैं अमित, तो समझा सकता है कि कितनी बड़ी सफलता है ये वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में शामली पुलिस के लिए।
बिल्कुल।
सुकीर्ति माधव तेज तर्रार आईपीएस अफसर हैं, उनको ये जानकारी मिली थी कि एक गैंग है जिसमें कि अनिल उर्फ पिंटू जिसकी गिरफ्तारी हुई है, वो किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने के लिए कुछ असलहों की जो खेप है उसको एक जगह से दूसरी जगह लेकर के जा रहा है। और जब पुलिस टीम ने मौके पर जाकर के दबिश दी है, आरोपी की गिरफ्तारी की गई है, तो ऐसे में स्वचालित हथियार AK-47 की गिरफ्तारी होना और मौके से बरामद होना अपने आप में ये दिखाता है कि कितना बड़ा गैंग वहां से ऑपरेट हो रहा था। और संजीव महेश्वरी उर्फ जीवा के बारे में बताना चाहूंगा अमित, ये जो अपराधी है ये मुख्तार अंसारी का पूर्व शूटर हुआ करता था और इसके बारे में ये बताया जाता है कि कृष्णानंद राय हत्याकांड में भी ये आरोपी था। तो ऐसे में समझा जा सकता है कि AK-47 का इस्तेमाल आज से लगभग 20 साल पहले पूर्वांचल में भी हुआ था और आज जो गिरफ्तारी हुई है उसमें भी जो आरोपी है उसकी धरपकड़ से, उसकी मौजूदगी से AK-47 जैसा स्वचालित हथियार बरामद किया गया है।
बिल्कुल विशाल, किसी भी गैंग के पास और खास तौर पे लोकल गैंग के पास AK-47 राइफल होने का मतलब बहुत साफ होता है कि वो किसी बड़े वारदात को अंजाम देना चाहते हैं और साथ ही साथ दहशत फैला सकते हैं पूरे इलाके में। और आपको बता दें कि पुलिस ने कार्रवाई करते हुए ना सिर्फ उस शख्स को पकड़ा है बल्कि आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि 47 राइफल को भी उन्होंने जब्त कर लिया है और साथ ही साथ 1300 कारतूस बरामद किए हैं। और विशाल, आप हमारे साथ बने रहिए, लेकिन अगली बड़ी खबर आपको बताते हैं। गोरखपुर में हमले के पीछे आखिरकार किस किस की साजिश है ये हम आपको बताने जा रहे हैं। लेकिन स्क्रीन पर इस वक्त जो आप देख रहे हैं तस्वीरें, ये शामली की है जहां पर AK-47 राइफल पकड़ा गया है और साथ में वो शख्स है जिसका नाम पिंटू बताया जा रहा है, जिसके पास से ये राइफल बरामद की है।
हम लोगों ने एक व्यक्ति को आज गिरफ्तार किया है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।